बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बच्चों, लास्ट में हमने जो लेक्चर पढ़ा था वो टर्मिनल वेलोसिटी के रिलेटेड था। आज हमारे पास जो है वो है फ्लूइड फ्लो। हम ये देखेंगे कि असल में जब फ्लूइड जो है वो फ्लो करता है तो असल में किस किस तरह का फ्लो हमारे पास हो सकता है। आपको मैं बता दूं कि अगर फ़र्ज़ करें कि दीवार है और दीवार से हवा गुजर रही है और हवा इस तरह टर्न लेती है, वहाँ पे फ्लो laminar नहीं रहता। अब क्वेश्चन ये कि what is laminar, वो मैं आपको बताता हूँ। फ्लूइड की जो है मोशन की दो टाइप होती है फ्लूइड फ्लो की, एक होती है स्ट्रीमलाइन और laminar और दूसरा हमारे पास होता है turbulent flow. मसलन अगर फ्लो ऐसा हो कि जो पहला पार्टिकल है इस और इसके बाद दूसरा पार्टिकल है, पहला पार्टिकल वहाँ से गुजर गया और दूसरा भी एग्जैक्टली उसी पाथ से गुजरेगा, तो इसे हम कहेंगे laminar flow है। मसलन मैं कहता हूँ let's suppose मेरे पास ये पॉइंट वन से पार्टिकल ए गुजर है, तो दूसरा पार्टिकल भी बिल्कुल एग्जैक्टली उसी पाथ को फॉलो करे जहां पे पहला पार्टिकल गुजर रहा था। ऐसे फ्लो को असल में हम laminar flow कहते हैं। यानी इसी का दूसरा नाम हमारे पास क्या होता है, स्ट्रीम लाइन फ्लो। इसकी मैं डेफिनेशन पढ़ता हूँ, फिर मैं आपको डिटेल से समझाता हूँ कि the fluid is said to be streamline or laminar, कि इसको हम स्ट्रीम लाइन या laminar कहते हैं। If every particle passes a particular points move along exactly the same path, उसी पाथ में मूव करता है, followed by particle which pass through that point earlier, कि असल में पीछे आने वाले पार्टिकल हमेशा उस पाथ को फॉलो करें जहां से उससे पहले पार्टिकल गुजर चुके हैं। मसलन अगर फ़र्ज़ करें ये पॉइंट ए और ये पार्टिकल बी है, इधर पार्टिकल सी है और इधर डी है। अब डी ऐसे जा रहा है तो सी उसी पाथ को फॉलो करता जाए, तो ये जो हमारे पास फ्लो होगा इसे हम कहेंगे स्ट्रीम लाइन फ्लो या स्ट्रेट लाइन ऑफ फ्लो भी कह सकते हैं सिंपल। अगर फ़र्ज़ करें ऐसे हो ए पार्टिकल और बी पार्टिकल, ये ऐसे जा रहे हैं स्ट्रेट, लेकिन सी पार्टिकल ऐसे इनको क्रॉस करके जा रहा है, तो सी ने इसका रास्ता क्रॉस कर दिया है। अब ये स्ट्रीम लाइन नहीं, आप कहते हैं वो गडमड हो गया सारे का सारा, यानी उन्होंने एक दूसरे का रास्ता ब्लॉकेज कर दिया है, तो रास्ता अगर ब्लॉक कर देंगे तो फ्लूइड स्ट्रीम लाइन नहीं रहेगा। आप कहेंगे ऐसे फ्लो को आप turbulent flow कहते हैं। इसकी एग्जांपल कहाँ देखने को मिलती है? अक्सर देखा होगा कि आप फ़र्ज़ करें पानी के अंदर ऐसे हाथ रख दें, वो चलता हुआ जो खाला होता है या नहर होती है, आप ऐसे हाथ रखें तो जब पानी इधर से पीछे से आएगा, पानी इधर से ऐसे टर्न लेगा, इधर से भी ऐसे टर्न लेगा और इस साइड से भी ऐसे टर्न लेगा। तो असल में अगर आप भी ऐसे खड़े हो तो पानी इस तरह आके आपको इस तरह दोनों की तरफ टर्न लेगा। ये जो मैंने एक बनाई एक स्लाइड सी रखी है, इधर से वाटर आके ऐसे ये पाथ बना रहा है। अब यहाँ पे वो पानी गुच्छा मुच्छा हो जाएगा ऐसे करके, हमें समझ नहीं आएगी कि अब जो पहला पार्टिकल यहाँ से आ रहा था एग्जैक्टली सेम आगे किधर को गया हमें पता ही नहीं होगा। अब वो उस पाथ को फ्लो फॉलो नहीं करेगा जिस पे असल में पहले पार्टिकल मौजूद थे या जा रहे थे। ऐसे फ्लो को असल में आप कहते हैं ये हमारे पास है turbulent flow, यानी ये हमारे पास स्टेडी, इसमें बिल्कुल चेक करें पहला पार्टिकल ये देखिए स्ट्रेट लाइन जा रही है यहाँ पास, और यहाँ पे भी एग्जैक्ट सेम पाथ ही फॉलो, ये बेशक टर्न ले रहा है लेकिन इसने अपना पाथ नहीं छोड़ा जो पार्टिकल का पहले वाला था, इसने भी ऐसे किया। तो असल में जब पार्टिकल उसी पाथ को फॉलो करे जहाँ से पहले गुजर गए, ऐसे फ्लो को हम कहते हैं हमारे पास स्ट्रीमलाइन या laminar flow. अब इसकी कंडीशन क्या होती है? कंडीशन यही होती है कि अगर दो लाइनों ने स्ट्रीमलाइन फ्लो करना है तो एक दूसरे को क्रॉस नहीं करना चाहिए। अगर एक दूसरे को क्रॉस कर जाएंगी तो फ्लो स्ट्रीमलाइन नहीं रहेगा। मसलन ये फ्लो है ऐसे जा रहा है और ये ऐसे क्रॉस कर गया, तो यहाँ पे तो ये स्ट्रीमलाइन नहीं रहेगा क्योंकि इसने क्रॉस कर दिया पाथ। तो कंडीशन स्टेडी कंडीशन या हमारे पास स्टेडी फ्लो कंडीशन क्या है, different stream line can not cross each other. मतलब ये तीन लाइनें जा रही हैं, एक दूसरे को क्रॉस नहीं कर रही, तो ये हमारे पास कंडीशन है किसकी, स्टेडी फ्लो की। turbulent flow मैंने बताया है इरेगुलर और अनस्टेडी। तो असल में स्टेडी और रेगुलर फ्लो हमारे पास क्या होता है, laminar, और इरेगुलर एंड स्टेडी फ्लो कौन सा होगा हमारे पास, जो होगा वो turbulent flow होगा। तो ये हमारे पास जो डायग्राम है ये हमारे पास किसकी है, laminar flow की है। और अगर ये वाली डायग्राम देखा जाए तो ये हमारे पास है turbulent flow की। अब हमारे पास एक laminar flow है, दूसरा हमारे पास turbulent flow है, ये दोनों के दोनों असल में फ्लो हैं। अब हमने देखना है कि हमारे पास असल में जो है इस फ्लूइड जो होता है आइडियल जो है, आइडियल फ्लूइड का जो फ्लो होता है हम कहते हैं वो हमारे पास laminar flow. एक तो ये नॉन विस्कस होता है, पहले लेक्चर में हमने डिटेल से स्टडी किया था what is viscosity, frictional effect between the different layer of a flowing fluid, ये सारी की सारी चीज़ें हमारे पास ये कौन सी होती थी, विस्कोसिटी की। अब जो आइडियल फ्लूइड है इसकी क्या कंडीशन या प्रॉपर्टीज होती हैं कि पहले तो ये हमारे पास नॉन विस्कस होना चाहिए कि इसके डिफरेंट लेयर के दरमियान में फ्रिक्शन नहीं होनी चाहिए। आप कहते हैं कि फ़र्ज़ करें वो ईजिली एक दूसरे के ऊपर लेयर क्या कर सके, स्लाइड कर सके। अगर वो ईजिली स्लाइड कर जाएंगे तो हम कहेंगे इसके लेयर के दरमियान में फ्रिक्शन नहीं है तो फ्लूइड क्या है, नॉन विस्कस है, यानी इसके पास हमारे पास विस्कोसिटी कितनी होनी चाहिए, ज़ीरो होनी चाहिए। इनकम्प्रेसिबल, यानी ये ना हो कि फ्लूइड कंप्रेसिबल हो, आइडियल फ्लूइड कंप्रेसिबल नहीं होता। इनकम्प्रेसिबल यानी आप इसको दबाएं तो ये दबेगा नहीं, जितनी इसकी डेंसिटी है वो डेंसिटी चेंज नहीं हो सकती। तो हमारे पास असल में इसकी डेंसिटी क्या होती है, कांस्टेंट होती है। ये आइडियल फ्लूइड की कंडीशन है। थर्ड हमारे पास स्टेडी, मैंने बताया है कि आइडियल फ्लूइड का जो फ्लो होता है वो स्टेडी होता है, यानी इसे हम कह सकते हैं laminar या स्ट्रीमलाइन फ्लो होता है। तो ये असल में प्रॉपर्टीज थी हमारे पास condition for an ideal fluid. अब थोड़ा सा एक पॉइंट देख लें कि what is laminar. Laminar असल में वो पाथ होता है जो कि एक स्टेडी फ्लो फॉलो करता है। स्टेडी फ्लो जब फॉलो करेगा पाथ को, उसे हम असल में कहते हैं ये laminar पाथ बना है। तो ये <coughs> सॉरी, ये असल में आज हमारे पास टॉपिक था कि फ्लूइड का फ्लो, फ्लूइड का फ्लो दो तरह से होता है, एक laminar होता है, दूसरा हमारे पास turbulent होता है। हमने laminar में पढ़ा कि एग्जैक्टली वही पाथ फॉलो होगा जो पहले हो रहा था और इसमें वो पाथ फॉलो नहीं होगा। इसके बाद हमने कहा था हमारे पास आइडियल फ्लूइड की, तो हमारे पास तीन प्रॉपर्टीज थी। तो अगर आपको इसमें से कोई कन्फ्यूजन है या कोई चीज़ समझ नहीं आई तो आप कमेंट कर सकते हैं, आपको उसका आंसर प्रोवाइड कर दिया जाएगा। मिलते हैं फिर एक नए लेक्चर के साथ।